Guys welcome to your channel SMS sharemarketstalker. So guys इस वीडियो में बात करेंगे rattan India power लिमिटेड। तो आज की कंडीशन की बात करें तो एक जबरदस्त जंप यहाँ पर आज भी देखने को मिला। इवन आफ्टर मार्केट की सिचुएशन जो कि आज को छोड़ के अगर पिछले आठ से दस दिन की बात करें तो काफी खराब थी। एंड जो कि सेंसेक्स जो है करीब करीब यहाँ पर जो कि ब्रेक हुआ है वो करीब चार से पांच हजार पॉइंट के आसपास जो कि ब्रेक हुआ है। एंड अगर बात करें आज जो rattan India power की बात करें तो सात रुपये उनतीस पैसे तक गया है। एंड एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, यानी कि डेट चेंजिंग वाला क्या लफड़ा है, तो गाइज वो डिस्कस करेंगे, क्या डेट चेंजिंग वाला है, क्या कुछ है इसमें, डेट किस चीज की चेंज हो रही है, क्या हो रहा है, तो पूरा डिस्कशन इस, इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले, तो आज एक लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो सात रुपए उनतीस पैसे आज का ही है। लो की बात करें सात रुपए पांच पैसे इसका आज का लो है। अगर बावन हाई की बात करें आठ रुपए पांच पैसे इसका बावन हाई है। लो की बात करें दो रुपए बयासी पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि चालीस पैंतालीस रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था जब लिस्ट हुआ था मार्केट में। एंड अगर बात करें इसके एट प्रेजेंट सिचुएशन की तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो करीब करीब थ्री पॉइंट सिक्स सी आर के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है एनएसई पे। बीएसई की बात करें तो यहाँ पर एक करोड़ के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है बीएसई पे। शॉर्ट एनालिसिस की बात करें तीन स्ट्रेंथ है, दस वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, दो थ्रेट है। फेस वैल्यू दस रुपए है। एंड बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें वन पॉइंट एट सी आर का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है लास्ट बीस दिन में। इसके अलावा सेंटीमेंट हंड्रेड परसेंट बाइंग का है। एंड अगर बात करें ब्लॉक डील की तो यहाँ पर जो कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू यानी कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में ब्लॉक डील हुई है। उसके बाद बल्क डील की बात करें तो सितंबर में डंपिंग भी हुई है एंड यहाँ पर परचेजिंग भी की गई है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। एंड इनसाइडर की बात करें तो डंपिंग दो हज़ार बाईस में हुई है। एस सी एस टी की बात करें तो सितंबर में यहाँ पर काफी बड़ी डंपिंग हुई है एंड डंपिंग हुई है यहाँ पर आदित्य बिरला एआरसी लिमिटेड ने डिस्पोजल यहाँ पर किया है। काफी बड़ा डिस्पोजल है, एक नहीं कई सारे डिस्पोजल जो कि किए गए हैं। एंड इसके अलावा अनाउंसमेंट की बात करें तो सबसे पहले हम इसके फाइनेंशियल की बात कर लेते हैं। तो क्वार्टरली रिजल्ट जो है काफी बेहतरीन है। करीब करीब तीन क्वार्टर से लगातार जो कि साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास जो कि रेवेन्यू मेंटेन किया हुआ है। नेट प्रॉफिट की बात करें कंपनी स्टिल लॉस में है एंड काफी बड़ा लॉस है। जून क्वार्टर में साढ़े पांच सौ करोड़ के आसपास का लॉस शो किया था। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन जो कि नेट प्रॉफिट वाली ही है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो गाइस यहाँ पर प्लेज आ गया है, यानी कि प्लेज पे गिरवी रख दिए गए शेयर अट्ठासी पॉइंट पैंसठ परसेंट का प्लेज है। एंड होल्डिंग की बात करें चौवालीस पॉइंट जीरो छह परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर जो कि सितंबर क्वार्टर में है। एफआईआई की होल्डिंग इंक्रीज हुई है सितंबर क्वार्टर में। डीआईआई की होल्डिंग है वो डिक्रीज की गई है। एंड अगर बात करें पब्लिक की तो पब्लिक होल्डिंग में यहाँ पर जो कि डिक्रीज देखने को मिला है। अदर्स की बात करें तो होल्डिंग दोबारा आई है अदर्स में पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ।
Foreign investor point one seven percent holding increase हुई है। म्यूचुअल फंड की बात करें पॉइंट जीरो फोर परसेंट की होल्डिंग है टोटल, जो कि एंड अगर बात करें इसकी पीएस कंपनी की NTPC, power grid and Adani power, Adani energy, तो गाइज ये इसकी पीएस कंपनी अभी एट प्रेजेंट मार्केट में मौजूद है। तो गाइज टोटल इक्विटी की बात करें तो यहाँ पर टोटल इक्विटी जो है पाँच सौ सैंतीस करोड़ की इक्विटी है, जिसमें दो सौ छत्तीस करोड़ जो है प्रमोटर के पास है। एंड अगर बात करें पब्लिक की तो तीन करोड़ की, सॉरी, तीन सौ करोड़ की होल्डिंग यहाँ पर जो कि पब्लिक के पास है, जिसमें F I I, D I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो गाइस एक लेटर दिया गया है यहाँ पर, उसमें जो कि ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट की डेट का अनाउंसमेंट हुआ है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर। तो यहाँ पर अनाउंस किया जा चुका है, कब अनाउंस हुआ है? ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को। एंड ये लेटर देने के बाद जो कि बीएसई और एनएसई को ये लेटर दिया था, उसके कुछ टाइम के बाद ही एक और लेटर आता है, उसमें क्या अनाउंसमेंट होता है वो भी देख लीजिए। तो गाइज यहाँ पर कुछ करीब करीब ऐसा ही लेटर है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को ही ये लेटर दिया गया था बीएसई और एनएसई को। इसमें क्या क्लेरिफाई किया गया है गाइज, तो यहाँ पर क्लेरिफिकेशन ये है कि रीस्केड्यूल किया गया है, यानी कि रिजल्ट जो आना था थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को आना था, वो रीस्केड्यूल करके और फर्स्ट ऑफ नवंबर को, यानी कि नेक्स्ट डे रिजल्ट आएगा, जो कि लास्ट फाइनेंस लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट जो है, अनऑडिटेड रिजल्ट जो है क्वार्टर, क्वार्टर का रिजल्ट आएगा एक नवंबर को। एंड इससे पहले जो अनाउंसमेंट हुई थी वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर वाली थी, यानी कि एकदम से माइंड चेंज हुआ, एक नया लेटर तैयार किया गया और उस लेटर को अपलोड किया गया बीएसई की साइट पे। ये अभी एट प्रेजेंट चेंज हुआ है, इमीडिएट इफेक्ट के साथ चेंज हुआ है, यानी कि सेम डेट करीब करीब जो कि टाइमिंग है वो भी करीब करीब सेम। तो यहाँ पर एकदम से माइंड चेंज होके और एक, एक दिन पहले के बजाय एक दिन बाद में जो कि यहाँ पर रिजल्ट आएगा, यानी कि एक दिन का गैप जो कि यहाँ पर रखा गया है। रीस्केड्यूल्ड की गई है मीटिंग, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर की बजाय एक नवंबर को यहाँ पर रिजल्ट आएगा, अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जो कि सितंबर क्वार्टर का। तो ये अभी जो कि काफी बड़ा मेजर चेंज यहाँ पर जो कि एकदम से हुआ है rattan India power में। एंड सिचुएशन काफी बेहतरीन है। एंड अगर बात करें कोटक महिंद्रा जो कि काफी बड़ा बैंक बन चुका है, वो भी Rattan India Power को सपोर्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। कुछ टाइम पहले भी एक बड़ी फंडिंग की न्यूज आई थी। तो गाइस काफी कुछ चीजें, काफी कुछ बदलाव इसमें देखने को मिल रहा है, काफी कुछ हो रहा है। मेरे हिसाब से एक बेहतरीन सिचुएशन में है, तो आप भी इसमें एक एंट्री लेके एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं। So thanks lot for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.